चलो करते हैं वीडियो स्टार्ट। और आप सबके काफ़ी सारे कमेंट हैं कि घमु ने व्रत क्यों रखा, घमु ने व्रत पति था फिर भी उसने व्रत रखा, पति के लिए रखा या किसी और के लिए रखा, पूरी सजी धजी इतना मेकअप शेकअप किया, क्यों किया घमु ने इतना मेकअप, क्या क्या जरूरत पड़ रही थी जब पति के पास नहीं रहती तो क्यों सजी वो?
अरे कहना क्या चाहते हो?
आखिर घमु ने करवा चौथ पे व्रत रखा भी था या फिर हम लोगों को पागल बनाया गया था? इसकी सच्चाई क्या है ये आपको आज आप सभी को मेरे और मेरे परिवार की तरफ से मेरी यूट्यूब फैमिली को हैप्पी दिवाली। फ्रेंड्स, एक वीडियो बहुत ज़्यादा मेरे सामने आ रहा था तो मैंने सोचा चलो इसके ऊपर बात करते हैं, क्योंकि बात नहीं करूंगी तब तक वो मेरे सामने आता रहेगा और फिर मुझ में जो वो है ना वो मुझे जीने नहीं देगा। वो कहेगा तूने इसके ऊपर अपनी बात क्यों नहीं रखी। तो वो मोहतरमा है, वो ये बात बोल रही है कि अगर घमु अपने पति को पति नहीं समझती है, उसको कुछ नहीं समझती है, तो वो तैयार क्यों होती है। तो मोहतरमा, छोटी सी लाइन में आपको जवाब देना चाहूँगी मैं। आपको पता है अगर किसी का पति नहीं भी होता है ना, तब भी वो अपने पैरों में बिछिया और माथे पे बिंदी लगा के रखती है। अभी तो उसका पति इस दुनिया में है ना, हिंदू हिंदू शास्त्र के हिसाब से तो उसका पति ही है। अभी भी घमु उसकी पत्नी है, वो माने चाहे मत माने, बदनामी उसने बहुत की है, ठीक है, और इस लेवल तक बदनामी की है कि कह ही कह सकते हैं। फास्ट करना या ना करना ये एक औरत के ऊपर ही डिपेंड होता है। अगर वो खुश है अपने पति से अपनी शादीशुदा जिंदगी में तो वो राजी खुशी सारे काम करती है। जबरदस्ती अगर कोई भी काम करो तो वो परमात्मा को भी स्वीकार नहीं होता है। व्रत रखना या ना रखना वो एक औरत की खुद की निजी इच्छा होती है,
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
तभी वो रखती है। इतना सब होने के बाद वो कैसे आप सोच सकते हैं कि वो व्रत रखेगी? वो एक यूट्यूबर है, उसको देख के लोग उसकी हंसी में हंसते हैं, उसके दुख में दुख दुखी होते हैं, ठीक है। अगर वो हम लोगों के लिए या हमारे जैसी बहनों के लिए अपने लिए सजी है धजी है और बेशक उसने फास्ट नहीं किया, वो चाहती तो इस बात को छुपा सकती थी, तब तुम क्या करती? जवाब दीजिए मुझे। तब तुम कुछ नहीं कर सकती थी ना, पर तुम्हें बोलने के लिए मौका मिल गया कि उसने अपने पति के लिए व्रत नहीं रखा तो पता नहीं किसके लिए रखा, हम जानना चाहते हैं। भाई क्यों जानना चाहते हैं जब वो बताना ही नहीं चाहती तो क्यों आपको इतनी वो है। चैनल पे नए हैं चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपके सभी कमेंट्स के रिप्लाई मिलते हैं। तो।